नमस्कार दोस्तों, मैं दिग्विजय सिंह आप सबका बहुत स्वागत करता हूं Digvijay Economica में। कैसे हैं आप लोग और कैसे चल रही है आपकी जीत की तैयारी? दोस्तों आज के वीडियो में मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के ऊपर आपसे बात करने वाला हूं। काफ़ी मेरे व्यूवर्स हैं जो मुझसे ये पूछ रहे हैं कि सर जीआईसी का जो एग्जाम है बिल्कुल पास आ गया है। आप जानते हैं कि 19 सितंबर 2021 को एग्जाम है, तो लगभग लगभग 20-22 दिन आपके पास समय है। लोग चाहते हैं कि किस तरीके से सबसे ऑप्टिमम तरीके से इसकी प्रिपरेशन करें ताकि जो है ये लक्ष्य जो है साधा जा सके, ये लक्ष्य भेदा जा सके। दोस्तों मैं इसको पहले भी कह चुका हूं कि जीआईसी का एग्जाम एक बहुत अच्छा आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, बहुत अच्छा चांस है और एक बेहतर पोस्ट आपको प्रोवाइड करता है। मैंने आपको पहले भी बताया कि मेरे कई ऐसे सीनियर हैं जो जीआईसी लेक्चरर थे और वो आईएएस बने, पीसीएस के कई पोस्ट पे हैं। मैंने उनका नाम का जिक्र भी किया है और पिछले वीडियो में उस पर आपसे चर्चा भी की है। तो दोस्तों अगर मैं पीसीएस की बात करूं, यूपी पीसीएस की, तो 5-6 पोस्ट अगर आप प्रॉपर के निकाल दो तो जीआईसी का पोस्ट कहीं से भी आपको खराब नहीं लगेगा। सिर्फ 4-5 पोस्ट ही पीसीएस जो आप देते हो इससे बेहतर मैं मानता हूं, बाकी इसी के इक्विवेलेंट है। और सैलरी के मामले में भी देखिएगा तो ये बहुत अच्छा है। तो दोस्तों जो अंतिम दिनों की जो स्ट्रेटजी और तैयारी है किसी भी एग्जाम के लिए वो सबसे इंपॉर्टेंट होती है। आपने बहुत ही स्टडी की है लेकिन लास्ट के 20 दिन अगर आप बहुत अच्छे से कन्वर्ट नहीं करेंगे और बहुत अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपकी तैयारी का जो बिल्कुल जो आपका परफॉर्मेंस होना चाहिए वो हो नहीं पाएगा। इसलिए मैं ये चाहता हूं कि आप लोग जो अब तक स्ट्रेटजी अडॉप्ट किए हैं उसमें थोड़ा सा संशोधन करें और मैं ये जरूर चाहता हूं कि आप लोग अपनी क्षमताओं का इस पूरे 20 दिन में पूरा का पूरा उपयोग करें, क्योंकि यही वो 20 दिन है जो आपको सिलेक्शन दिलाएगा। तो पूरे वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिए। Digvijay Economica को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो Digvijay Economica को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि सबसे ऑथेंटिक वीडियो और मटेरियल हम आपके सामने ला रहे हैं जो आपके एग्जाम की तैयारी के लिए बिल्कुल सुटेबल है और बिल्कुल एट पार है। तो दोस्तों जैसा कि मैं जीआईसी एग्जाम की बात करूं तो आप जानते हो कि दो पार्ट में इसके एग्जाम होंगे, एक प्रीलिम्स एग्जाम होगा और दूसरा मेन। तो मेन पीस पे मैं चर्चा नहीं करूंगा, मैं सिर्फ आज बात करने वाला हूं प्रीलिम्स एग्जाम। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि डरना नहीं है। डरना क्यों नहीं है? क्योंकि जो प्रीलिम्स एग्जाम है वो सिर्फ और सिर्फ एक स्क्रीनिंग एग्जाम है, कहीं भी सिलेक्शन का ये आधार नहीं है। आपको बस एक बाधा है, एक स्क्रीनिंग टेस्ट है, इसको आपको पार करना है ताकि आप मेंस में बैठ सकें। और इसमें इंटरव्यू भी नहीं है तो सिर्फ मेंस के आधार पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये जो जीआईसी का प्रीलिम्स एग्जाम है बेसिकली ये एक स्क्रीनिंग एग्जाम है, इसमें मुझे सिर्फ और सिर्फ पास करना है। और ये जो प्रीलिम्स एग्जाम है ये दो इसमें पार्ट है, एक जनरल स्टडीज का है और दूसरा आपके सब्जेक्ट का है जिससे आप लेक्चर का फॉर्म भरे हुए हैं।
जो जनरल स्टडीज है उसमें 40 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जो सब्जेक्ट है उसमें 80 क्वेश्चन होंगे, तो कुल मिला के 120 क्वेश्चन आपको मिलेगा एग्जाम के, प्रीलिम्स एग्जाम में। और 120 क्वेश्चन 2.5 मार्क्स के होंगे तो कुल मिला के 300 मार्क्स का होगा। अब आप 300 में से 280 पा जाए या 240 पा जाए, डज not matter, सिर्फ आप मेंस में जाओगे। तो इसलिए बहुत ज्यादा टेंशन लेना ही नहीं है कि मुझे बहुत ज्यादा टेंशन है मैं कैसे निकालूंगा। नो डाउट बहुत बहुत बड़ा एग्जाम है आपके लिए और आपके करियर को ये बहुत आगे लेके जाएगा, लेकिन बिल्कुल डरिए मत। क्यों डरना भाई, ये तो सिर्फ क्वालिफाइंग है, स्क्रीनिंग एग्जाम है। इसमें अगर मैं जहां तक मुझे लग रहा है कि जो एसटी की मेरिट जाएगी, अगर वो 120 में से अगर वो 65 कर दें, 60 प्लस कर दें, 62 प्लस कर दें तो एसटी क्वालिफाई कर जाएंगे। अगर एससी की अगर मैं बात करूंगा तो 68 कर दें, 66 कर दें तो ये क्वालिफाई कर जाएंगे। अगर मैं ओबीसी की बात कर लूं तो ये 72 कर दें तो क्वालिफाई कर जाएंगे। और मैं जनरल या फिर अनरिजर्व्ड की बात कर लूं दोस्तों तो ये अगर 75 प्लस कर लेते हैं तो आराम से इसकी स्क्रीनिंग एग्जाम को कर लेंगे। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है यार? 75 पे मैक्सिमम मैं कह रहा हूं कि अगर आप 75 करोगे तो एकदम सेफ होगे। तो इसमें क्या डरना है, कुछ नहीं। जनरल स्टडीज के 40 क्वेश्चन होंगे, सब्जेक्ट के 80 क्वेश्चन होंगे। अब देखो करना क्या है आपको, कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी ये वाला पोर्शन इससे डरना है, जनरल स्टडीज नहीं कंप्लीट है और इससे 40 क्वेश्चन आएंगे। तो भाई डरना नहीं है, सिर्फ करंट अफेयर्स अच्छे से देख लो और जो पीसीएस एग्जाम हुए हैं अब तक 10 साल का पेपर अच्छे से सॉल्व कर लो। घटना चक्र का सिंहावलोकन, पूर्वावलोकन आता है, पूर्वावलोकन आप देख लीजिए कि 10 साल में क्या क्वेश्चन सामान्य विज्ञान से पूछा गया है, भारत के इतिहास से क्या पूछा गया है, राष्ट्रीय आंदोलन, राजतंत्र, अर्थव्यवस्था, संस्कृति से क्या क्वेश्चन पूछा गया है, व्यापार वाणिज्य से क्या क्वेश्चन पूछा गया है, भारत का विश्व का भूगोल से क्या पूछा गया है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम क्या रहा है, बौद्धिक जो है तार्किक योग्यता है, गणित प्रारंभिक पर्यावरण परिस्थिति है। डरना बिल्कुल नहीं है, सिर्फ प्रत्येक दिन 2 घंटे का टाइम इसके लिए निकालो, ज्यादा समय भी नहीं देना है। सिर्फ करंट अच्छे से देख लो आप, 10 क्वेश्चन तो करंट के ही रहेंगे, करंट बहुत अच्छे से देख लो कि ओलंपिक्स में क्या हुआ है, नोबेल में क्या हुआ है, किस देश में सत्ता परिवर्तन हुआ, ये तमाम चीजों को आप घटनाओं को देख लो 1-2 घंटे टाइम निकाल के। बाकी जो पीसीएस के पेपर्स हुए हैं पिछले 10 साल के जनरल स्टडीज वाले, उसको आप एक बार सॉल्व कर लो, और कुछ नहीं करना है आपको। सिर्फ जनरल स्टडीज के पेपर को आप सॉल्व कर लो प्रैक्टिस सेट में कि वो गलत ना हो आपके। तो आप घटना चक्र का पूर्वावलोकन ले लीजिए या फिर कोई भी इस तरह का प्रैक्टिस सेट आपको मिल जाए, यूथ कंपटीशन का मिल जाए, जो 10 साल का जीएस है पीसीएस वाला, जो पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा है, उसको बहुत अच्छे से आप देख लो। तो आपको इस 40 में से ना 20-22 क्वेश्चन सही हो ही जाने। आपको जो ज्यादा फोकस करना है अपने सब्जेक्ट के ऊपर करना है। और मैं आपको बिल्कुल क्लियर कट ये बता दूं कि अभी आपने जो पीजीटी का एग्जाम दिया है, उससे जो इसका क्वेश्चन होगा नो डाउट उससे बेहतर क्वेश्चन होंगे, उससे कॉन्सेप्टुअल क्वेश्चन होंगे और एक स्टैंडर्ड्स के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए सब्जेक्ट के ऊपर जितना ज्यादा आप फोकस कर सकते हो करो, जितना ज्यादा प्रैक्टिस सेट आप सॉल्व कर सकते हो प्रैक्टिस सेट सॉल्व करो। ये 20 दिन का समय आपको ऐसे नहीं जाने देना है। कम से कम प्रत्येक दिन 8 से 10 घंटे की स्टडी करिए और प्रत्येक दिन 10 घंटे की स्टडी में 8 घंटे अपने सब्जेक्ट के ऊपर फोकस करिए और 2 घंटे जनरल। जनरल स्टडी से बिल्कुल डरना नहीं है। मैं जो कह रहा हूं बिल्कुल ध्यान दीजिए, करंट अफेयर्स को बहुत अच्छे से देख लीजिए, 10 साल के पीसीएस के पेपर सॉल्व कर लीजिएगा, आपके 40 में से 20 क्वेश्चन सही हो जाएंगे। बाकी का जो मैं कहा कि 75 प्लस आपको लेके आना है, तो 55 क्वेश्चन आपको करना है आपके सब्जेक्ट से, आराम से आप कर लोगे। अब इसमें क्या करेंगे आप, एक तो जो चीजें आपने लिखा है अब तक नोट्स बनाया है उसको एक बार देख लीजिए कि क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपने अब तक नोट्स बनाया है, उसको आप बहुत अच्छे से रिवाइज कर लीजिए, वो आपके लिए बेहतर है। दूसरा चीज, जो नेट का पेपर है पिछले 5-7 साल का, उसको एक बार आप रिवीजन करिए, उसको आप सॉल्व करिए। जब आप सॉल्व करेंगे ना तो आपको बहुत ही लॉजिकल तरीके से, कॉन्सेप्टुअल तरीके से सारे कॉन्सेप्ट्स आपको सब सामने आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है, नेट जेआरएफ के प्रैक्टिस सेट को ले लें आप, या विगत वर्ष के पेपर्स अगर आपके जीआईसी के मिल जाएं या फिर पीजीटी के मिल जाएं, उससे भी बेटर मैं कह रहा हूं नेट का रहेगा, क्योंकि वाइड उसका जो है स्कोप है और वो आपके जो चॉइसेज हैं आपको और इलाज करता है, उसमें और आपको क्वेश्चंस मिलते हैं वैरायटी वाले, तो उसको कर लो, किसी भी प्रैक्टिस सेट को कर लो। अब इस समय बहुत ज्यादा नई चीजों को पढ़ने का पे टाइम मत दीजिए, बहुत ज्यादा नई चीजों को आप सीखने का प्रयास मत करिए, सिर्फ और सिर्फ आप जो है जो चीजें आप पढ़ चुके हो उसको रिवाइज कर लो, जो नोट्स बनाए हो उसको आप बहुत अच्छे से देख लो, और प्रत्येक दिन 2-4 प्रैक्टिस सेट आप सॉल्व करो। और जब प्रैक्टिस सेट आप सॉल्व करोगे तो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन आएंगे, और जब आपको लगे कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कॉन्सेप्चुअल है, नहीं समझ में आ रहा है, उसको जरूर पढ़ो, फिर उसको पढ़ो। जैसे मान लो कि आपने कोई कॉन्सेप्ट पढ़ा, मार्क्स का कोई कॉन्सेप्ट पढ़ा, और आपको लगता है कि mode of production, relation in production में मेरा कॉन्सेप्ट ठीक नहीं है, तो अब जरूर एक बार मोड ऑफ प्रोडक्शन देख लो, रिलेशन इन प्रोडक्शन देख लो कि क्या सिचुएशन है। तो मैं सिर्फ ये कह रहा हूं आपसे कि अब जो पढ़ाई जो है आप बुकिश करते हैं, थोड़ा उससे बाहर आइए। अब आप प्रैक्टिस सेट्स ले लें, क्वेश्चन पेपर विगत वर्षों के ले लें, उसको बहुत अच्छे से पढ़िए और उसमें जो चीजें आपको इंपॉर्टेंट लगे उससे आइए और बुक से कंसल्ट करिए, और फिर जो है आप उसको कॉन्सेप्ट अपना क्लियर करिए। तो दोस्तों यही तरीका है, डरना तो बिल्कुल नहीं है, ये एग्जाम स्क्रीनिंग, इसमें क्या डरना यार, सब कुछ जो सिलेक्शन होगा वो तो मेंस के आधार पे होगा, इंटरव्यू भी नहीं है। तो आप मेंस में जाओ, टाइम है और जबरदस्त मेहनत करना, सीट बहुत ज्यादा है, तो कोई इसमें दिक्कत ही नहीं है। मैं 75 जो बता रहा हूं कि अनरिजर्व्ड के लिए है, ये 75 में मैक्सिमम मेरिट बता रहा हूं, 72 पे कॉल आ जाएगी। तो ये जो एग्जाम, मेरे कई ऐसे व्यूअर्स हैं बोल रहे हैं मैं बहुत डरा हूं, इसमें क्या डरना है यार, इसमें कोई डरने वाली चीज ही नहीं है, एक सीट आपके लिए पक्की है भाई।
आप एकदम से आराम से रहिए, बस पढ़ाई लिखाई करते रहिए। 8-10 घंटे की पढ़ाई पर डे आपको चाहिए, उतना ये डिवोशन आपसे मांगता है। देखिए, किसी बड़े पोस्ट पे पहुंचने के लिए आपको उस आयोग में लगना पड़ेगा, उसके लिए आपको टाइम देना पड़ेगा। प्रायोरिटी नंबर पे दोस्त, एक नंबर पे कैरियर बनाना, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे काफी चीजें आप जानते हैं, उसका जिक्र मैं नहीं करूंगा। गर्लफ्रेंड्स है किसी की, किसी को पैसा कमाने की सनक लग गई है, है ना, किसी दोस्तों से बात करने के लिए टाइम नहीं है, इसको तीसरे चौथे पांचवें पे डालो, कैरियर को एक नंबर पे डालो। ऐसा नहीं कहता हूं कि मैं साधु सन्यासी बन जाओ, सब कुछ छोड़ दो, बहुत बड़ा काम हो जाए, कुछ नहीं। सब मेरे दोस्त जो आईएएस है, पीसीएस है, सब लगे रहे, सब करते रहे, लेकिन ध्यान ये देना है ना, प्रायोरिटी नंबर पे एक नंबर पे आपने क्या रखा हुआ है। एक नंबर को कैरियर पे रखा है या फिर एक नंबर को किसी दूसरे चीज को रखा है। तो ये जो दुनिया के बाउंडर है ना, उसमें आप पढ़िए, आप इससे बाहर नहीं निकल सकते हो, लेकिन एक नंबर पे कैरियर को रखिए। तो बस यही है, 20 दिन में पूरे क्षमताओं का यूज करना है। भगवान का नाम लीजिए, माता पिता का आशीर्वाद लीजिए, 2 से 2.5 घंटा जनरल स्टडीज को टाइम दीजिए। उसमें वो 10 घंटा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है कि अब हमको ज्योग्राफी नहीं तैयार है, हमको पॉलिटी नहीं तैयार है, हमको हिस्ट्री नहीं तैयार है तो हम पूरा पॉलिटी पढ़े पढ़े हैं, कोई मतलब नहीं है भाई, उसका कोई मतलब नहीं है, डज not matter. उसके लिए कोई सैड होने की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ और सिर्फ 2-2.5 घंटा पढ़ना है। करंट अफेयर्स बहुत अच्छे से आप देख लो, घटना चक्र देख लो, परीक्षा मंथन देख लो, जो आपको समझ में आता है वो आप पढ़ लो। बाकी के जो मैंने कहा कि पीसीएस के पूर्वावलोकन है, उसको आप जरूर एक बार पेपर सेट कर लो, देख लोगे तो उससे तुम्हारे 20 से 25 क्वेश्चन सही हो जाएंगे और 20 का ही टारगेट बना के रखो, उससे ज्यादा करने की आवश्यकता नहीं। बाकी ऑप्शनल के लिए 8 घंटे की प्रत्येक दिन प्रैक्टिस करिए और टारगेट बनाइए कि हम इस 80 में से 70 प्लस करके आएंगे और कर देंगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, आप कर सकते हो, बट आप उसको लग जाओ। और जो लोग सिविल की तैयारी करते हैं, पीसीएस की तैयारी करते हैं, उनके लिए तो कोई बात ही नहीं, उनके लिए तो कुछ पढ़ना ही नहीं है। आप इसको पढ़ते ही आए हो जनरल स्टडी और थोड़ा सा आपने जो है ऑप्शनल को पढ़ लो, बस हो जाएगा आपका काम। तो किसी भी कैंडिडेट के लिए जो सीरियस है, देखो साफ बात समझ लो, जो सीरियस है उसके लिए स्क्रीनिंग एग्जाम हलवा है, इससे आसान कोई एग्जाम नहीं होगा, क्योंकि आपको 70 पे ये कॉल कर लेंगे, फाइट होगा इसका मेंस में। तो बिल्कुल डरना नहीं है, बी पॉजिटिव, होपफुल रहिए। एक सीट आपका है, पक्का है, मुझसे लिखवा के रख लो स्टाम्प पेपर पे, एक सीट आपका है। बस पूरे क्षमताओं का उपयोग करना है, भगवान का नाम लीजिए, पूरे क्षमताओं का प्रयोग करिए, पॉजिटिव बने रहिए। एक नंबर पे प्रायोरिटी में अपने कैरियर को रखिए, अपने टारगेट को रखिए, अपने लक्ष्य को रखिए, आप नो डाउट उस महालक्ष्य तक जरूर पहुंचेंगे। दोस्तों बस इतना ही है, किसी भी एग्जाम को पास करने का जो सबसे सरल तरीका है, उस एग्जाम में खो जाना है, उस एग्जाम में डूब जाना है, उसको पकड़ना है, कॉन्सेप्ट को, उसके रिदम को, उसके सिलेबस को देखना है, बस इसी को करिए और डिवोशन दिखाइए कि आप उस एग्जाम के प्रति कितने डिवोटेड हैं। आप जरूर सफल होंगे, जरूर सफल होंगे। तो दोस्तों आइए कुछ अच्छा करें, आइए कुछ बड़ा करें, कुछ करके दिखाएं, कुछ बन के दिखाएं। Thank you so much for watching Digvijay Economica. और भूलिए नहीं, प्रत्येक दिन माता पिता का चरण स्पर्श जरूर करिए, माता पिता का आशीर्वाद जरूर लीजिए। वही साक्षात परब्रह्म है, वही साक्षात ईश्वर है, उनका आशीर्वाद कभी जाया नहीं जाएगा। आप अच्छा करेंगे, आप बहुत अच्छा करेंगे। तो आइए दूसरों को रिस्पेक्ट करते हैं और अपने लक्ष्य के प्रति सजग होते हैं। Thank you so much for watching Digvijay Economica. God bless you.